बावनादपूर के इस चुनावी सवा में मंच पर पस्तित नौजवान संगर्थ मोर्चा के इवा तूर्गर्द्यक्ष और विदायक श्री पानुपरताप साही जी गरवा के विदायक और जारखन प्रदेश भारतिय जनता पार्टी के उपाद्यक्ष श्री सतेनना तिवारी जी पलामु लोग सभा के संजोजक और भारतिय जनता पार्टी के दरिश्ट नेता श्री सिहाम नलाएंदोवे जी गरवा जिला के अध्यक्ष श्री ओम परकास्ति श्री जी नौजमान संगर्च मोर्चा असू यो मलोचपा के जिला अध्यजगन मंचपर विनाजमान श्री कौसल किसोर जैसवाल जी उपाध्य जी हमारे पार्टी के वरिश नेता बसंतियादो जी और इस चुनावी सवा में उपस्तित सभी एंडिये के हमारे कारकर्टा बंदूओं उपस्तित देवियों, सज्जनों और मिडिया के साथियों पलामों गड़वा की जनता राजनीति के परिपुक्ता अंडि जीलों से बहुत ज़्यादा इसलिए यहाँ की जनता को देश की राजनीति, किस्थिति, परिस्थिति के बारे में बहुत ज़्यादा बताने की ज़रुत नहीं क्योंकि किस तरह 2014, 2004 और 2014 के दस बर्स के डॉक्टर मनमोहन सिंग के निदित में जिसे अभी महा गड़वंदन का नाम दिया गा, उस समय भी यही गड़वंदन की सरकार दस बर्स तक इस देश में राज़ किया, उन दस बर्सों में अगर हम देखे तो देश की चाहवांतिक सुरक्षा हो, देश की बास सुरक्षा हो या फिर देश का स्वरेंगें समावेशी पिकास हो देश की जनता को डॉक्टर मनमोहन सिंग के नित्वित में चलने वाली गड़वंदन की सरकार ने निराज किया देश की जनता में हतासा, दस बर्स तक कैसी सरकार देश में थी, जो नीन ने लेने किसी थी में ने क्योंकि उनका रिमोट कंट्रोल स्री मति सोनिया कांधी के और इसी देश दस बर्सों में पाकिस्तान के आतक वादियों ने चाहे वो 26 से 11 बंबे की ब्लास्ट घटना हो, हैदराबाद की घटना हो, दिल्ली की घटना हो, जैपूर की घटना हो, जंबू की मंदिर की घटना हो, या फिर पार्लियामेंट पे की घटना हो कॉंग्रेस की नेटिट की हिंपत नहीं थी कि पाकिस्तान के आतगवादियों को घर में घुश के जवाब देने का और इन सारे चार बर्स में आप देखें मोदी जी के नेटिट में जो हिंडे की सरकार है पाकिस्तान की बात तो थोड़िये देश का कोई देश की हिंपत नहीं हुई कि हम देश के किसी राज्य में जाकर आतंगवादी की घटना कर सके जाओ मारास्टों हैदराबादों दिल्लीों पंजाबों और हाल के दो घटना हुई एक उरी की घटना आपने देखा किस तरह उरी की घटना का भी बदला हमारे मान्ये परदान मंत्री जी ने सेनाओं को खुली छूट दी और पाक अधिकरित कास्मीर में ना सिर्फ आतंगवादीों को मारने का काम किया भलकि उस आतंगवादी के घटने को भी दोस्त करने का काम किया अगर पुलमामा की चालीस जवानों की सहादत जो माभारती की रक्षा के लिए जो पाकिस्तान के आतंगवादियों के द्वारा हुई मान्ये परदान मंत्री जी ने वायू सेना को खुली छूट दी और आपने देखा जब हमारा चालीस परिवार जो सहादत के थे बारवी मनाने में लगे वे थे एक गारवी दिन में ही रात में अड़ाई बजे हमारे भारत के भी जवान वायू सेना के जवान अपनी सौर और भीवता का पंचय देते हुए पाकिस्तान के अंदर घुस कर चुन चुन कर आतगवादियों को मारने का काम क्या है और आतगवादियों के अड़े को द्वस्त कर रहे हैं इसे कहते हैं चप्पन इंच का परदान मंत्री नरेंद मोरी आज दुनिया का किसी देश की हिम्मत ने कि भारत की तरफ आख उठा कर देखे यह क्यों हुआ क्योंकि देश में 130 करोड जन्ता के असिरबाद से एक गरीब परिवार में जन्में एक देश भक्त एक रस्त भक्त आज देश का परदान मंत्री और आज सारे चार वरसों में जो विकास भी आप देख रहे हैं तिये देश 2014 के पहले मोधी जी परदान मंत्री जी के पहले या तो देश आतक वादियों से गरसित था या फिर उगरवादियों से गरसित अगर हम जारखन की बात करें तो सारे चार साल पहले चाओ पलामू हो गरवा हो लतेहार हो लोर्दक गाओ इन उगरवाद छेतर में आम जानू हमेशा डरे और सामे रहते थे कि कब आतंग वादियों के द्वारा छेतर में हमला हो जाए कब जानमाल की चती होगी लेकिन सारे चार वरसों में मोदी जी के नेटिवत में जारखन के भी हमारे जवान चाओ सियार प्येट के जवान हो कुर्बा के जवान हो जीला के जवान हो अपनी जान की बाजी लगाकर भीडों में भी रहकर इस जार्खन की जनता को अमन चैन और से जिन्दगी जीने का काम किया ते किये हुआ क्योंकि डबल इंजन की सरकार केंद्र में भी मोधी सरकार राज में भी मोधी सरकार और इस सुरक्षित भारत सुरक्षित जारखन के कारण ही सारे चार बर्स में जो हमारा गरीब चैवादिवासी हो दली थो सोसी थो बंची थो अकिलिया थो बर्सों सी भिकास की बाट जो रहे हैं कि कब हमारे दिन बहुरेंगे और आपने देखा आपके किस चेत्र में भी काफी काम हुए है चाह वो परदान मंत्री आवास योजना हो या फिर देश की आजादी बाद हमारी महलाओ हमारी बेटी की पीड़ा को अगर किसी परदान मंत्री जी ने समझा तो और नरे दमोगे इस राज में 2014 में मात्र 18% घर में ही सवचाले थे हमारी मा, बहन, बेटियां संधिया का इंतिजार करती थी कि कब संधिया होगी हम सौच के लिए मैदान जाए मानिय परदान मंत्री जी ने करोडों बहनों की इस पीड़ा को समझते हुए हर घर गरीव का घर सवचाले बनाने का और इस तरह सवचाले बनाकर ये जो हमारी महला सक्ति है इसकी सम्मान करना, इसकी सुरक्चा करना ये हमारे मानिय परदान मंत्री जी ने की उसी तरह दुनिया का सबसे बड़ा इसमान भारत जहां जारकंड में हम 60 लाग परिवार में राजसरकार के बज़ट से 400 को रुप्या देकर 57 लाग परिवार को 5 लाग का गोर्डन कार्ट जो आप देख रहे हैं घर घर बट रहे हैं अब कोई गरीब को अगर कोई असाद्य विमारी हो जाती है तो किसी बहन का गहना का बंदग रखना ना पड़े किसी गरीब को खेत को बंदग रखना ना पड़े क्योंकि गरीब अगर एक बार करज में डूप जाता तो फिर करज से उबर नहीं पाता इतनी बारिकी से चिंता करने वाला परधान मंत्री नरेन मूदिज इसलिए योजनाएं कि अगर हम बात करें तो इतनी योजनाएं जो आज चाहो अदिवासी दलीद गर के घर-गर में बिजली हो बिजली की जो बुनियादी जो रुरत थी आज हर गर-गर में बिजली पहुँच गई गरीट के स्थापना हो रही है, सबिस्टेशन के स्थापना हो रही है आपके हाँ लगबक गरीट कप्लीट है कुछ तार जोडने के कमी के कारण आने वाले काद महने के अंदर और हमने जन्ता से कमिट्मेंट किया जब 117 गरीट 257 सबिस्टेशन ये दिसमबर तक बन जाने के बाद गाओं में भी 24 इंटू 7 बिजली हर घर को प्राप्त होगी इस उद्देश से हमारी सरकार का अचार सहिता स्खत्मोने के बाद जिस तरह गरवा में स्टीट लाइट आप नगर निगन के छेतरे में देखते हैं वो अब स्ट्रीट लाइट हमारे गाउं में भी तेईस मई के बाद हर पंचायत में स्ट्रीट लाइट गाउं में भी लगेगे। हर गाउं में जल मिनार पांच हजार गेलन का पानी उपर सोलर निचे टीप ताकि हमारी बहनों को पानी लाने की कोई दिक्कत ना। हर गाओं में कीचर रहीद सड़क फेबर ब्लॉक सड़क हर गाओं में बनेगी ये भी 23 सितंबर से सुर्य हो जाएगी ये जो 1200 करोड चौदवे जित तक का पैसा जो मोदी जी सिदे मुकिये के अपको भेशते हैं हमने मुकियाओं के साथ बैठा करके सारी योजनाई बना लिए कुछ की टेंडर भी हो गई है जो टेंडर नहीं हुई टेंडर होके तो आप तीन मेने के अंदर देखिएगा पूरा 32,000 गाओं जिस तरह गड़वा के सहर में आप चका चौन देखते हैं चाहे वादिवासी गाओं हो दलीद गाओं हो चाहे समाच के अनवर के गाओं हर गाओं चका चौन से भाए लेकिन आज ये जोर लोग ये भरश्टाचारी लोग जो देश के अजादी के बाद से ये गवरीबों का हक चिनने वाला ये कॉंगरेस पार्टी गाय का चारा खाने वाला आरजीडी और बालू का कनकन थेकाग देने वाला पॉंबे का जारखन मुक्ती मौर्चा जो जारखन की असमिता को बेचने वाला जारखन मुक्ती मौर्चा इस सारे लोग चोर लोग एक महा गडबंदन बनाए गड़बंदन क्यों बनाएं क्योंकि यह जानते हैं अगर मोधी जी फीरा गए तो यह लोग कहा रहेंगे कोई इतिहार जेल में रहेगा कोई हुटवार जेल में और इसलिए सारे चोर एक होकर एक ही नारा मोधी हटाओ क्योंकि यह जानते हैं कि मोधी फ्रस्टाचार से किसी से समझाता नहीं करते हैं चाहें उसके सामने कितनों बड़ा हस्ती हो और यही डर आज सारे कॉंग्रेस इतनी पुरानी कॉंग्रेस पार्टी इस सारे चोर लोग एक होकर डर कर यह महागडबंदन बनाएं आजी जार्खन मुक्ति मोर्चा का एक विधायक जार्खन आंदोलन कारी का हमारा के पूत्र पटेल जो जार्खन मुक्ति मोर्चा के मांडू उकसे विधायक है आज सार्जनी की रूप से प्रेस कॉंफ्रेस कर उन्होंने बयान दिया कि हमें गडबंदन फगबंदन नहीं मानते हैं और देश के लिए मोदी जी को जिताना है कि आज जार्खन मुक्ति मोर्चा के विधायक भी कर अब हर दल के लोगे मसूस कर रहा कि यह चुनाव डेश के लिए देश की कौन कौन इस्थिर सरकार दे सकता कौन डेश की सुरक्षा कर सकता और इसलिए जो आपके हाँ भी खड़े है आरजेटी के उमिदवार नाम भी बहुत अच्छा है घुरन राम जी जो हमेशा खूरते रहते हैं कभी बीजेपी में गूरेंगे कभी आरजेटी में आएंगे खाली अपनी स्वार्थ के लिए इनको कोई दली समाज से मतलब नहीं ते घुरते और गुरने वाले घुरते राम को गुमा के भेज़ देना है बिहाँ आएसे लोगों की जहां अभी हमारे पसंत यादव जी भासन में बोल रहे थे जारखंड में लाल्टेन बूच चुका बूच गया ना क्योंकि हर गर पिजली पाउज गई तो जारखंड में अब लाल्टेन जुक की कोई जरूरत है जरूरत है तो जैसे भानुच ने सबसे हाथ उठाया समाज का हर वर्क ये रजेडी कॉंग्रेस देश को पीछे ले जाना चाहता प्रामू को पीछे ले जाना चाहता फिर से आपको लाटेन जुक में ले जाना चाहता और मूदी जी देश को उजाला जुग में ले जाना चाहता और उजाला ने कोई भेदवाव नहीं चाह मुसलमान हो चाह सीक हो चाहिसाई हो चाह दली तो सोसी तो बंची तो जो गरीभ है सब के साथ समान बेवा, सब का विकास और सब का साथ के साथ ये मोजी सरकार काम कर रही है मैं आप से इतना ही अपिल करना चाहता हूँ कि आप सब में काफी राजनितिक जाग रुपता है ये चुनाओ देश के लिए बहुत माटपून चुनाओ कि देश कभी सोने का चुड़िया काक जाता है हम सब विद्यासी जीवन से गुजरे है कि तिहास में हम पढ़े है मुगलों की इतने लुटने के बाद भी आज में भारत में काफी संसाब लेकिन ये अजादी के बाद से ये जो कॉंगरिस ने भी देश को काफी लुटा फिर भी देश में अभी काफी संबावना है इसलिए इस भारत को फिर से सोने की चुड़िया इस भारत को फिर से भिस गुरू और जिस तेजी से इस सारे चार बरस में नरेन बोदी जी भारत का मान साविमान दुनिया में फैलाने का काम किया और आज हमारे परदान मंत्री जी सिर्फ देश के नेता नहीं है बैस्विक नेता ये हमारे परदान मंत्री जी है और ये परदास ये जो बंसवाद की राजनीती करने वाले परिवारवाद की राजनीती करने वाले जो भारत को एक जागिर समझता है इनको वरदास नहीं हो रहा है गरीब देश का परदान मंत्री बना हुआ यह गांधी परिवार चाहता है या इनका बेटा बेटी ही इस देश का परदान मंत्री बने तो क्या भारत को हमें जागिर बनने देना है गांधी परिवार का देना है कि उसलिए इसलिए चुनाओ बंस्वात बनाम लोकतंत्र जाए जूता सीने वाला मोची भी इस देश का परदान मंत्री मुक मंत्री बन सकता है ये लोकतंत्र में हमें दिखाना नहकि सुनिया गांधी के बाद राप्वल गांधी गाए प्रेंका वाड़ी पिर उसका तमायाद पिर उसका बेटा और बेटी असीतार लालु में देखिए और ज़ादो बहुत ज़ादो है तो लालु जो राफरी दे, तेजैस्वी, मेजैस्वी और भ्यार में आप लालु हमारा यादवक को देखिए कोई परिवारबाद नहीं कोई बंसवाद नहीं भारतिय जनता पार्टी कैसी पार्टी है जहां एक चाय वेशने वाला भी और एक टाटा इस्टिल में मजदूरी करने वाला भी राज का मुखमंत्री बन सकता है इसका नाम है भारतिय जनता पार्टी इसलिए मैं आप सबसे अन्रोद करूँगा जिस तरह 2000-14 में बंसवाद की राजनीती परिवारवाद की राजनीती को आप नकारते हुए पहली बार एक मजबूत सरकार नरेन मोदी जी के ने तिट में आपने देने का काम किया था तो 2000-19 में फिल से देश की राजनीती से नकारे लोग जो आज देश में नकरात्मक राजनीती कर देश को पीचे ला जाना चाहते वो ऐसे लोग को फिर मुँ तोड जवाब आपको 29 अपरेल को जो हमारा इंडिये का परत्यासी है सिरी भीडी राम को कमल फूल पर बटन दबा कर जैसे पूर्व के वक्ताओं ने कहा कि अगले रिकार्ट को हमें तोड़ना हूँ अच्छा खेलारी वही होता है जो खुद का रिकार्ट को तोड़ता तो आप सभी इस पलामुल संसदिये चेत्र की जनता कार करता सा मेरी अपील है इंडिये की की पूरी एमनदारी से ये कमल आप देख रहे है कमल में कौन सवार होके आती है कौन सवार होके आती कमल में माल अच्छमी माल अच्छमी कमल में आती यानि कमल मतलब रोजी कमल आएगी तो रोजी आएगी कमल आएगी तो रोटी आएगी कमल आएगी तो नौजवान को रुजगार मिलेगा कमल आएगी तो हर घर में समरिदी आएगी कमल आएगी तो हमारा राज समरिश साली होगा कमल आएगा तो हमारी देश समरिश साली होगा और जिस तरह नरेन मोदी जी के निटित में साड़े चार साल के अंदर देश का तेजी से अर्थ ब्यवस्ता उभरने वाला अमरीका और चाइना के बाद भारत तीसरा देश किस मुकाम तक पहुँच रहा है तो हमें इस देश को समरिश साली बनाने के लिए इंडिये के परत्यासी को कमल फूल पर बटन दबा कर जितने भी उमिद्वार खड़े सबका जमानत जब लाल्टेन पुझा कर रिकार्ट मद्दान से आप मद्दान करें 29 अपरेल को गर्मी का सिजन है सुबा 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 साड़े छे बजे नहा धो के पहले मद्दान उसके बाद जलपान ये काम करने के अन्रोथ के साथ अपनी वानी को समाब्द करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद सार अब मैं धन्यवाद क्यापन करने के लिए भौरास्पूर के मंदाला देक्स्री संजय यादो जी सावरा करता है करता हूँ कि यहां रिकाट मत से हम सब भी जय होगे है और आप लोग इस दूप में आए इसलिए आप उसको अहार्ति को विनंदर और धन्यवाद करता हूँ धन्यवाद करता हूँ नहीं करता हूँ नहीं करेजा तुभी जल्ड़